हे एवरीवन, मैं हूं प्रति और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज, आज हम देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि जो आपके पर्सन हैं आपको छोड़कर चले गए हैं, तो क्या ये प्यार था या धोखा था या फिर एक टाइम पास की फीलिंग थी, ये क्या था आखिर, ये हम आज जानने की कोशिश करेंगे। क्यों आपको छोड़कर चले गए, क्यों उन्होंने आपसे जो है आपके साथ अपने कॉर्ड्स को कट कर लिया, ऐसा क्या हुआ, ये कोई मजबूरी थी या ये आ, उन्होंने अपनी मर्ज़ी से किया है, ये उनकी मजबूरी थी या मर्ज़ी, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। ओके, सो चलिए गाइस देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आपके पर्सन ने आपसे दूरियां क्यों बना ली, उसका आ, आ, जो दूरियां बनाई हैं तो वो अपनी मर्ज़ी से बनाई है या उनकी कोई मजबूरी थी, क्या उन्होंने कभी आपसे सच्चा प्यार किया था, तो आज ये जानने की कोशिश करेंगे। So universe please divinely guide करें और बताएं मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर ने उनसे जो भी दूरियां बनाई हैं तो क्या उन्होंने सच में उनसे कभी प्यार किया था या नहीं। ओके, तो चलिए गाइज uh, देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या आपके पार्टनर ने कभी आपसे प्यार किया था। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं क्या मेरे व्यूअर्स के पार्टनर ने उनसे कभी सच्चा प्यार किया था या नहीं। Okay, three of wands. Okay, क्या मेरे व्यूअर्स के पार्टनर ने उनसे कभी सच्चा प्यार किया था? यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें। ओके, ठीक है, alright, nine of wands, two of wands. Universe, we need just one more card. Okay, universe please divinely guide करें। Spirit, just give me one more card. एक कार्ड और दे दीजिए यूनिवर्स। ओके गाइज यहाँ पर दो कार्ड्स आ गए हैं और हम जो हैं वो दोनों ही कार्ड्स यहाँ पर ले लेंगे। Okay, and will take two more cards. Universe please दो कार्ड्स और दे दीजिए। ओके, और हमारे पास एग्जैक्ट टू कार्ड्स निकल कर आ चुके हैं। Alright, and the devil in reverse. Okay, ठीक है guys, bottom of the deck we have received the world. Okay, so चलिए गाइज uh, करते हैं रीडिंग को शुरू। ठीक है, ऑलराइट, ओके सो गाइज, um, हमारे पास यहाँ पर फर्स्ट कार्ड ही निकल कर आया है three of wands. So guys, यहाँ पर आपके जो पार्टनर um, हैं उन्हें कहीं पर ऐसा लगता था कि आपके जो रिलेशन है वो रिलेशन उस प्रोग्रेस um, से नहीं गुजर पा रहा है जो कि एक प्रोग्रेस एक रिलेशन में होनी चाहिए। यहाँ पर आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा था कि आपके और उनके रिलेशन में जो जिस तरह की ग्रोथ होनी चाहिए एक रिश्ते की, ऐसी ग्रोथ वो नहीं देख पा रहे थे। उनको ऐसे लग रहा था कि उनको बहुत एक डिसअपॉइंटमेंट की यहाँ पर फीलिंग हो रही थी। वो जिस तरह का प्यार आपसे सोच रहे थे, एक्सपेक्ट कर रहे थे, उस तरह का प्यार यहाँ पर नहीं आ, उनको मिल रहा था। दूसरा, यहाँ पर ये कार्ड बहुत लोगों के केस में मुझे यहाँ पर ये भी नज़र आता है कि आप और आपके पार्टनर एक डिस्टेंस, long distance relationship में थे, जहाँ पर कि ये रिश्ता वर्कआउट नहीं कर पाया क्योंकि आप दूस-, आप दोनों को एक दूसरे के बारे में पूरे इन्फॉर्मेशन नहीं मिलते थे और कोई एक अवेलेबल होता था और दूसरा अवेलेबल नहीं होता था। सो, ये जो कार्ड है ये मुझे एक फेल्ड, यहाँ पर एक long distance relationship फेलियर की फीलिंग देता है। यहाँ पर गाइज मुझे ये भी लगता है कि आ, इस रिलेशन में जो है आ, आपके पार्टनर ऐसा भी अपने आप को एक, एक होल्ड बैक की फीलिंग में उन्होंने बहुत बार यहाँ पर महसूस किया है और उनको ऐसा लगता था कि यहाँ पर जो है इस रिलेशन में उनको एक कंटेंटमेंट का जो फील है वो यहाँ पर नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर गाइज कोशिश तो आपके पार्टनर ने की कि चलिए ठीक है इस रिलेशन में आगे कुछ किया जाए, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोगों के लिए मुझे अराउंड 80% लोगों के लिए यहाँ पर ऐसा फील मिलता है कि क्योंकि यहाँ पर आप दोनों को एक दूसरे के बारे में ठीक से यहाँ पर इंफॉर्मेशन नहीं थी। कई लोग यहाँ पर मुझे ऐसे भी नज़र आते हैं जो कि सिर्फ सोशल साइट्स पर मिले, बातें की एक दूसरे से, आज तक ये वन टू वन पर्सनली मिले भी नहीं होंगे और मिलने के पहले ही ये जो रिलेशन है यहाँ पर ख़त्म हो गया। सेकंड, मुझे यहाँ पर गाइज ऐसा लगता है कि आपके, आप में से कई लोग ऐसे हैं जो कि एक मैरिड पर्सन से यहाँ पर डील कर रहे हैं और वो जो मैरिड पर्सन है, यस, इन्होंने आपसे प्यार किया, लेकिन अब प्यार करते वक्त इनको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं हुआ, इनको ऐसा नहीं लगा कि इनका एक परिवार है जिनको इनको देखना है। लेकिन अब जब प्यार में कमिटमेंट की बारी आ गई, अब जब आपको इनके साथ में रहने की बारी आ गई, जब आपने इनसे पूछा होगा, कहा होगा कि हमारे फ्यूचर का क्या प्लान है, तब इनको अपनी सारी जिम्मेदारियां उस वक्त याद आ गई और इन्होंने आपसे अपने कॉर्ड्स जो हैं वो कट कर लिए। इनको आपसे इमोशनल बॉन्ड तो था, लेकिन यहाँ पर इनका फीलिंग ऐसा था कि जो सही प्यार है वो गलत समय पर इनको हो गया है।
लेकिन यहाँ पर जो जिम्मेदारियाँ हैं, जिम्मेदारियों का पलड़ा थोड़ा सा भारी हो गया है, तो यहाँ पर इन्होंने आपसे अपने कॉर्ड्स कट कर लिए हैं। लेकिन अगर फीलिंग्स और इमोशंस के बारे में आप पूछेंगे और जानने की कोशिश करेंगे तो मैं यहाँ पर यही कह, कहना चाहती हूँ आपसे कि जी हाँ, इनके जो इमोशंस थे वो आपके लिए थे, जो फीलिंग्स थी, जी हाँ बहुत फीलिंग्स थी, लेकिन जो जिम्मेदारियाँ हैं वो प्यार से बढ़कर यहाँ पर रोल प्ले कर रही हैं इनकी लाइफ में। आ, एक यहाँ पर एक हाफ सक्सेस और एक फेलियर का कार्ड भी मुझे समझ में आता है। यहाँ पर ऐसा फीलिंग मिलता है कि आपके जो पार्टनर हैं उनको ऐसा लगता है कि बस अब इससे आगे तो जाया नहीं जा सकता है। और यहाँ पर जो है अम, अम, कई लोगों के केस में हमारे पास जो कार्ड्स निकल कर आए हैं, कई लोगों के केस में यहाँ पर एक डिसलॉयल्टी की भी मुझे फीलिंग मिलती है। आपके साथ रिश्ते में एक स्टेज पर आने के बाद ये किसी ऐसे इंसान से मिले जहाँ से इनका जो ध्यान है वो डाइवर्ट हो गया और आपके साथ में इन्होंने बीच रास्ते में अपना कॉर्ड्स जो है वो कट कर लिया और ये किसी और की साइड में मुड़ गए। यहाँ पर ऐसा फील मिलता है। इनके लाइफ में दो चॉइसेस मुझे नज़र आती हैं गाइज और दो रास्ते यहाँ पर मुझे नज़र आते हैं। तो आप जो है इनके लिए वन ऑफ द ऑप्शन थे। यहाँ पर जो दो चॉइसेस, दो ऑप्शंस थे, उसमें से आप इनके लिए वन ऑफ द ऑप्शन थे, ऐसा यहाँ पर मुझे फील मिलता है। ओके ठीक है गाइज, कुछ लोगों के केस में यहाँ पर मुझे ऐसा भी लगता है कि आपके जो पार्टनर हैं आपने उन्हें डिसेप्शन दिया या उन्होंने आपको डिसेप्शन दिया और ये जो रिलेशन है वो बहुत ही बुरी तरह से ब्रूटली ये जो रिश्ता है यहाँ पर ख़त्म हुआ है। पर यहाँ पर कुछ लोगों के केस में गाइज मुझे यहाँ पर दोनों तरफ से जो है डिसेप्शन नज़र आता है और ऐसा लगता है कि आप दोनों ने ही एक दूसरे को चीट किया, एक दूसरे को यहाँ पर डिसेप्शन दिया, इसलिए आपका रिलेशन ख़त्म हो गया यहाँ पर। um, कुछ लोगों के केस में गाइज यहाँ पर मुझे क्लियर फीलिंग मिलता है कि यहाँ पर कोई तो फीमेल एनर्जी है जो कि इनकी लाइफ में बहुत ही आ, अच्छा कुछ यहाँ पर रोल प्ले करते हैं मुझे नज़र नहीं आती हैं। और यहाँ पर एक इंसान ने दूसरे को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा मैनिपुलेटिव हो रहे थे। और यहाँ पर कोई मैरिड मैन है जिन्होंने कि अपने वाइफ को या अपने रिलेशनशिप को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि वहाँ पर फर्टिलिटी इश्यूज़ थे और वहाँ पर उनके उनको जो है बच्चों से कंसीव नहीं होने की जो है वो भी यहाँ पर मुझे प्रॉब्लम एक जो है स्ट्रांगली निकल कर आई है और यहाँ पर मुझे समझ में आती है। ये स्पेशली मैरिड कपल के लिए मैं बात कर रही हूँ। जो लोग मैरिड कपल हैं उनमें से बहुत छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी है कि आप बहुत टाइम से आप ट्राई कर रहे थे और आप कंसीव नहीं कर पा रहे थे और आपको कंसीव करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी और इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम की वजह से यहाँ पर जो है आप दोनों में डिफरेंसेस आ गए हैं और ये जो है आप दोनों में अलगाव आ गया है। एक सिचुएशन जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा समझ में आ रहा है गाइज़ वो ये भी है कि अगर आपके पार्टनर यहाँ पर, ये एक एडेड इन्फॉर्मेशन है गाइज़, कुछ एडिक्शन से, कुछ एडिक्शंस थे इनको, अगर किसी तरह की कोई बुरी आदत थी, कोई ड्रिंक्स की आदत थी, अगर यहाँ पर ये स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते थे, अगर ये किसी सेक्सुअल एडिक्शन में थे, तो ये उन सारी बुरी आदतों से अब बाहर निकल कर आ रहे हैं, बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, ऑल राइट, बहुत एक छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ गाइस कि आपके साथ इस रिश्ते में उनको एक बहुत स्टक एनर्जी महसूस हो रही थी। उनको ऐसे लग रहा था कि एक ऐसे रिलेशन में वो आकर फंस गए हैं जहाँ पर कि उनको आगे जाना भी पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, पीछे आना भी पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। एक स्टेगनेंसी आ गई है रिलेशन में, कोई स्पार्क बचा नहीं है, कोई चार्म नहीं बचा है, इसलिए जो वो है आपको छोड़कर यहाँ पर जाना चाहते हैं या चले गए हैं या ऑलरेडी आप दोनों में अलगाव हो चुका है। आ, बहुत एक छोटा सा चंक ऑफ पीपल है गाइज यहाँ पर जिनके बारे में मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपके जो पार्टनर हैं और आप हैं यहाँ पर, आप में और उनमें थोड़ा इमोशनल और मेंटल डिस्टेंस भी मुझे यहाँ पर नज़र आता है, लेकिन फीलिंग्स जो हैं वो मुझे आ, उनके दिल में आज भी ऐसी ख्वाहिश मुझे लगती है कि वो आपके पास वापस आना चाहते हैं और ये बात वो जानते हैं कि आपके दिल दिल में जो है उनके लिए थोड़ा सा कहीं दूरियाँ आ गई हैं, लेकिन उनको पता है कि जब एक बार वो आपसे मिलेंगे तो वो ये कोशिश ज़रूर करेंगे और उनको विश्वास ऐसा मिलता है कि इस कोशिश को करने से आप दोनों के बीच में जो अलग अलगाव की स्थिति आई है और जो मेंटल और इमोशनल डिस्टेंस आया है, वो इमोशनल डिस्टेंस और मेंटल डिस्टेंस यहाँ पर वो ख़त्म कर सकते हैं, यहाँ पर ऐसा उनको फील होता है। सो गाइज, कुछ लोगों के केसेस में देखिए, अगर इस रीडिंग का मैं आपको ब्रीफिंग देती हूँ, अगर हम इसको समराइज़ करते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बता सकती हूँ कि कुछ लोगों के लिए गाइज़ आपके जो पार्टनर थे उन्होंने आपके साथ में यहाँ पर गलत किया है, किसी और के लिए आपको यहाँ पर डिसेप्शन मिला है, चीटिंग मिली है। कुछ लोगों के केस में गाइज़ यहाँ पर देखिए आपके पार्टनर ऑलरेडी शादीशुदा हैं तो अब उनको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास हो रहा है, इसलिए वो आपके पास अब आना नहीं चाहते हैं। ये बहुत क्लियर कट मैसेज है। मुझे लगता है गाइस कल जो हमने currentfeelings की रीडिंग निकाली थी उसमें भी एक मैसेज स्ट्रांगली निकल कर आया था कि अब वो अपने फैमिली के साथ में जो है सेटल होना चाहते हैं और अब वो आपके साथ में नहीं आएंगे और अपने कॉर्ड्स आपके साथ में कट करना चाहते हैं। कुछ लोगों के केस में यहाँ पर क्लियर है गाइस कि आपके पार्टनर आपके पास वापस आना चाहते हैं और जो है वो आपसे जो अपने डिफरेंसेस हैं उनको ख़त्म करना चाहते हैं और एक साथ वापस एक नई शुरुआत की तरफ बढ़ना चाहते हैं।
Long distance relationship में यहाँ पर हमारे पास टोटल फेलियर का कार्ड निकल कर आया है गाइज, लेकिन फिर भी मैं आपसे यही कहूँगी एक कलेक्टिव रीडिंग है, इसके बेसिस पर आप कोई भी अपने लाइफ का डिसीजन नहीं लीजिएगा। अगर आपको रीडिंग्स के बेसिस पर अपने कोई लाइफ के डिसीजन लेने हैं तो उसके लिए बेटर है कि आप जो है अपना personal reading आप किसी अच्छे टैरो रीडर से करवाइएगा। ओके, तो गाइज यही थी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। सो अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share, और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।